hi friend good morning. तो सुबह सुबह आप सोच रहे हम बैंड ढन के बैठे हुए हैं तो हाँ हम यहाँ पर देखो तैयार, अभी तक बाल उल झाड़ेंगे, पूरा झाड़े नहीं है। तो सुबह सुबह भूख लगा है तो क्या करेंगे? तो अभी भी कुछ खाए नहीं है, अभी जाना है हमको थोड़ा दुकान। तो देखो यहाँ पर गाजर लेके बैठ गई है। और ये रेड कलर का गाजर है ना, खाने में बहुत बहुत टेस्टी लगता है। गाजर खाना, सलाद खाना सुबह सुबह तो बहुत अच्छा होता है सेहत के लिए। तो देखो तो हम यहाँ पर बैठ के गाजर खा रहे और आप सबसे बात कर रहे हैं। तो आज का न्यू ब्लॉग है, आप लोग साथ में रहो और जो हमें सपोर्ट करो उसको दिल से धन्यवाद। वीडियो को पूरा देखो, अगर अच्छा लगे तो एक लाइक कर दो। तो चलो हम गाजर खा लेते हैं। बाज़ार से लेके आए थे अगले दिन वीडियो में आप लोग को दिखाए हम कितना बाज़ार लेके आए थे। तो मोदी खाना में कुछ नहीं था, चावल वावल कुछ नहीं था। तो देखो हम तो रेडी हो गए हैं। वहाँ पर बैठ के गाजर खाने के बाद यहाँ देखिए हम रेडी हो गए हैं। आपको हम जाना है अब दुकान। तो आज का जो ब्लॉग है ये हिंदी में है। बहुत कोई मेरा मतलब मेरा जो फ्रेंड लोग है वो नॉर्थ बंगाली है, उन लोगों को बंगाली समझ में नहीं आता है। इसलिए आज का जो ब्लॉग है हम हिंदी में बनाए हैं, तो उन लोग के लिए बहुत हेल्प होगा वीडियो देखने के लिए, समझ में आएगा मेरा बातें। बंगाली उन लोग को नहीं समझ में आता है, फिर भी मेरा वीडियो देखता है, इसलिए बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। तो यहाँ देखिए मुँह में तो कुछ भी नहीं लगा है और ठंडा में ना थोड़ा मुँह मतलब ऐसा थोड़ा टान टान टाइप का हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए एलोवेरा जो जेल होता है वो बहुत अच्छा होता है सेहत माने चेहरा के लिए बोलिए चाहे कुछ भी बोलिए, बहुत अच्छा लगता है। तो हम तो एलोवेरा जेल ही लगाते हैं, चाहे ठंडा हो चाहे गर्मी हो, कभी भी हम माने इसी को यूज़ करते हैं। तो देखो हम मुँह में इसको अप्लाई कर लेंगे, करने के बाद थोड़ा मसाज वसाज करके थोड़ा बाल को अच्छा से झाड़ लेंगे। झाड़ के फिर हम निकल जाएँगे बाज़ार के लिए। तो देखिए हम बढ़िया से इसको मसाज कर ले रहे हैं, अच्छा से लगा रहे हैं और बहुत अच्छा से लगाने से ना बहुत अच्छा जो मैला होता है वो भी उठ जाता है और अच्छा भी रहता है। तो देखो तो हम तो पूरा रेडी है। और सूट पे हमें कैसा लग रहा है वो भी बताना कमेंट करके। तो बाल उल झाड़ के अब सबसे हम बाहर में मिल रहे हैं। वीडियो को देखते रहो और साथ में बने रहो, ठीक है। तो देखो फाइनली हम बाहर आ चुके हैं। इतना धूप इतना धूप इतना धूप, इतना अच्छा लग रहा बाहर का मौसम। और हम तो बाहर बहुत कम निकलते, जब बाहर का काम होता है तभी हाथ में एक बैग लेके और हाथ में एक मोबाइल लेके आप सबसे बात करते करते हम चला जा रहे दुकान। तो मिलते हैं दुकान पर, चलो। तो देखो हम फाइनली दुकान आ गया। दुकान आने का एक कारण भी है कि सुबह जब हम सो के उठे फ्रिज में मेरा दूध नहीं था। अब दूध नहीं था तो चाय नहीं पी सकते हैं, तो सोचे पहले दूध लेंगे फिर कुछ करेंगे। तो देखो फाइनली हम घर आ चुके हैं और फ्रिज में दूध नहीं रहने से ना सबसे ज़्यादा टेंशन वाला बात हो जाता है कि हम लोग जब हाउस वाइफ जो होते हैं, घर का काम करने के बाद थोड़ा चाय का चुस्की लेते हैं, अगर उसमें दूध नहीं रहे फ्रिज में तो कितना बड़ा टेंशन का बात हो जाता है। तो देखो फाइनली दूध लेके आ गया, फ्रिज में रखेंगे, खाली चाय पीते हैं, दो तीन दिन मेरा चल जाएगा। तो देखो एक पैकेट दूध ले लिए और हम क्या क्या सामान लिए हैं सब एक एक करके आप सबसे शेयर करेंगे। तो चलो पहले शेयर कर लेते क्या क्या लेके आए हैं।
और दो पैकेट हॉर्लिक्स भी लेके आए हैं, मैंने छोटा पाउच लेके आए हैं, अगर खाएगा तो दोनों लड़की तो खा लेगा। तो हॉर्लिक्स लेके आए हैं, दूध लेके आए उन लोग अगर उन लोग दूध पीता नहीं है उतना, फिर भी हम उस लोग को देते हैं कभी कभी हॉर्लिक्स वगैरह के साथ तो पी लेता है। दूध एक्चुअली हम लेके आते हैं मेरे चाय के लिए। चाय तो मतलब दो टाइम चाय चाहिए, चाय के बिना तो पूरा क्या बताए दिन ही ख़राब है, ऐसा ही कुछ है। तो चलो साथ में बने रहो और वीडियो को देखते रहो। और बाज़ार का बैग इतना भारी था, देखो फाइनली हम चावल लेके आ गए। चावल घर में एकदम नहीं था, एकदम मतलब एकदम नहीं था। और साथ में एक नमक का पैकेट नमक का भी दाम बहुत बढ़ा दिया है, अट्ठाईस रुपया पैकेट कर दिया है। बिस्किट ले लिए चाय के लिए और जो लिए है चूड़ा। तो ये चूड़ा लेके आए पोहा खाने के लिए और बहुत अच्छा लगता है पोहा खाने के लिए। कभी कभी पोहा खाने के लिए भी चूड़ा लेकर आधा किलो लेके आए हैं। और इसमें शायद चनाचूर है, एक दूध है और साथ में लेके आए जीरा पाउडर जो नहीं था घर पर। और है क्या तेल। तो आज का जो ब्लॉग है बहुत छोटा सा एक ब्लॉग है, आप लोग प्लीज़ पूरा देखना, ज़्यादा से ज़्यादा हमें प्यार देना। आप लोग के लिए ही हम यहाँ है, आप बार बार बोल रहे आप लोग का सपोर्ट के बिना कुछ भी नहीं है। अच्छा रहना, बाय बाय।